नमस्कार दोस्तों अब ये भी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी ख़बर स्वक्ताराई है मुंबई से अगले दस मिनट के भीतर मुंबई में पहुंचने वाला है भेंकर तूफान बिपर जोय चक्रवाती तूफान मुंबई के अंदर आने वाला है भेंकर से अती भेंकर तबाई मचने वाली है मौसम भाग ने का कि अगले 10 मिनट के भीतर महराष्ट की राइधानी में गराच चमक के साथ जम कर बारिस होनी की अती प्रिवल संभावना है मौसम भाग ने रतनागिरी, रायगर, ठाने, पाल घर में अगले कुछ घंटों के लिए ताबर तोड बारिस का अलट जारी कर दिया है अगले कुछ घंटों के भीतर लग भाग 80-90 किलोमेटर प्रते घंटी की रफ्तार से तेज हावाई चल सकती है मौसम भाग ने का कि आज गंभीर चक्रवाती तूफान विपर जोए मुंबई के अंदर भारी भेंकर तवई मचाने वाला है मौसम भाग ने येलो अलट जारी कर दिया है आपको वतने ये तूफान बुद्वार की सुबैता के लग भग उत्तर की और बढ़ने की संभावना 15 जून की दोपेव के आसपास मांडवी गुजरात और कराची पाकिस्तान के बीच पाकिस्तान के तटो को एक बहुती गंभीर चक्रवाती तूफान के रूप में पार करेगा मौसमे भाग ने का कि अधिकतर निरंतर हवा की गती 155 से लेकर 180 किलोमेट प्रति घंटे हो सकती है इस समय भी पाकिस्तान के अंदर हालात बेकावू है चक्रवाती तूफान भारत के कैई राज्यों में मूसला धार बारिस कराने वाला है दूस्तो ठाने, मुंबई और पाल घर में रेड अलट जारी कर दिया है यहां दूस्तो तटिये इलाकों को हाई अलट किया है मचवारों को 14 जून तक समुदर के किनारे नहीं जाने की अपिल की है 14 जून तक यहां अलट जारी किया है अरब सागर के तटिये सहर गुजरात के वलसाड में तीथल बीच पर सनिवार को उची लहरे दिखी गई थी एतिहात के तोर पर तीथल बीच को 14 जून तक पलेटवकर के लिए बंद कर दिया है यह तूफान दूस्तो गुजरात दमंदीव की अंदर भी भारी भेंकर बारिस कराने वाला है